हम लोग लाइफ को कैसा देखना चाहते हैं? Full of colours, stars, lights, मतलब लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ। लेकिन लाइफ का असली मीनिंग तो यही है ना कि खुशियाँ भी होंगी और दुख भी होंगे। पर अब ये चीज़ हम पे डिपेंड करती है कि हम कितनी खुशियाँ चाहते हैं और कितने दुख चाहते हैं। मतलब कि हम एक पर्टिकुलर सिचुएशन में कैसा रिएक्ट कर रहे हैं, हम लोग कैसे उसको हैंडल कर रहे हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड है। अब देखो, इंसान जो है, human is made up of mistakes, we all know कि हम लोग गलतियाँ करते ही करते हैं। अगर हम लोग गलतियाँ ही नहीं करेंगे तो there is no meaning of being a human being. फिर ह्यूमन बीइंग कहलाने का तो कोई मतलब ही नहीं है, है ना। गलतियाँ तो सबसे होती हैं। अब उन गलतियों से क्या चीज़ हम लोग सीखते हैं, दिस इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट. एक एग्जाम्पल लेते हैं छोटा सा। याद करो जब आपने अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ पहली बार लड़ाई करी थी और उस लड़ाई के बाद आप लोग एक दूसरे से बोले नहीं, you have parted your ways, है ना। उससे क्या सीखे आप, उस एक्सपीरियंस से क्या सीखे आप कि इंसान को परखना कैसे है, ताकि जब आप अपना नेक्स्ट कोई फ्रेंड बनाओ तो उसके ये डूज होंगे और ये डोंट्स होंगे, है ना। You should, you will have a list कि मुझे ऐसा ऐसा एक मेरा फ्रेंड होना चाहिए। या फिर दूसरा एग्जाम्पल, आप अभी जिस रिलेशनशिप में हो that is very bad relationship और you are on the verge of breaking up, तो फिर आप क्या सोचोगे कि अब ये जो मेरे लाइफ में चल रहा था मेरा एक्सपीरियंस, इससे मैंने ये सीखा है कि ये जो मेरा पार्टनर है he is not appropriate for me, और जो नेक्स्ट अगर मैं किसी से मिलूंगी तो उसमें ये क्वालिटीज़ तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए और ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए। उससे आप क्या सीखे? इस एक्सपीरियंस से आप बहुत कुछ सीखे कि मुझे, मेरे लिए क्या सही है और क्या गलत है। बेसिकली सही और गलत ही इंपॉर्टेंट रहता है, है ना। जब बचपन में आपसे वो कांच का ग्लास टूट गया था और मम्मा ने आपको बहुत डांट लगाई थी, तो उस गलती से आप क्या सीखे कि मुझे नेक्स्ट टाइम से ऐसा कुछ नहीं करना है जिससे मुझे डांट लगे या जिससे किसी चीज़ का नुकसान हो जाए, है ना। अब आपके मॉक में मार्क्स नहीं अच्छे आते, आपका एग्जामिनेशन अच्छा नहीं आता, या घर वाले आपको ताने सुनाते हैं, रिश्तेदार आपसे पूछते रहते हैं कि बेटा रिज़ल्ट का क्या हुआ, तू तो नहीं कर पाएगा, बहुत बोलते हैं, सब लोग बोलते हैं। अब आप लोग उस चीज़ को कुछ इस तरीके से हैंडल करते हो कि खुद को हर्ट करने की कोशिश करते हो, खुद को एक सुसाइडल थॉट्स आ जाते हैं माइंड के अंदर कि मैं ऐसा कर लूँगा, मुझे नहीं रहना, मैं पता नहीं कहाँ आ गया हूँ और मैं खुद को आई आई किल my self, और ऐसे थॉट्स आते रहेंगे, है ना। या फिर रात को तीन तीन बजे तक बाथरूम में बैठ कर रहोगे और कोई पूछने वाला नहीं होगा।
लेकिन जब आप रो रहे हो तीन बजे तक बाथरूम में बैठ के, तो आपको उठाने तो कोई नहीं आएगा ना। वापस से बेड पर जाकर सोना तो आपको खुद को पड़ेगा ना। उठोगे, फेस साफ करोगे, सोओगे। आपकी हेल्प किसने की? आपने खुद ने करी, और कोई आपको हेल्प करने नहीं आया। तो अब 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 आप इस चीज़ से क्या सीखते हो कि अगर आपकी लाइफ में कुछ बुरा हो रहा है तो उसको आपको एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखना है कि अगर मेरी लाइफ में ये बुरा हुआ है या मैंने कोई मिस्टेक की है तो मुझे इससे सीखना है। मिस्टेक्स का मतलब क्या होता है? मिस्टेक्स का मतलब ही लाइफ है, है ना? They both are synonyms. अगर मिस्टेक्स ही नहीं होंगी तो लाइफ कैसे चलेगी? अगर मिस्टेक ही नहीं होगी तो ग्रोथ कैसे होगी? मिस्टेक एंड ग्रोथ दोनों पैरेलल चलते हैं। अगर गलतियां करोगे तभी सीखोगे, तभी आगे बढ़ोगे। तो गलतियों को एक पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखो कि मुझे इस गलती से सीखना ही सीखना है। रात को बैठकर रोना नहीं है, खुद को हर्ट नहीं करना, because ऐसा कुछ करोगे तो आपकी फैमिली वाले सफ़र करेंगे। तो थिंक कि आपको लाइफ को कैसे देखना है। अगर आज से आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करते हो तो आगे आने वाले पाँच साल में आप इतना ग्रो कर जाओगे, इतना ग्रो कर जाओगे कि फिर अगर आप सोचोगे ना कि मैं पाँच साल पहले कैसा होता था, ज़मीन आसमान का अंतर आएगा। Just change your perspective regarding life, grow through what you go through. Good luck.